Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck triple two. मैं हूं पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइज, इस रीडिंग में ये देख रही हूँ क्या है आपके पर्सन के मॉर्निंग इमोशंस, फीलिंग्स, थॉट्स आपको लेकर, आपसे जुड़े हुए रिश्ते को लेकर क्या क्या बदलाव इनकी फीलिंग्स में आए हैं, उन चीज़ों को इस रीडिंग में कवर करा जा रहा है। व्यूअर्स, आपको बस ये याद रखना होगा, रीडिंग ये जो भी है वो जनरल और एक कलेक्टिव है, तो आपको अपने आप को हर एक बात में ज़बरदस्ती फिट नहीं करना, बजाय अपने आप को ज़बरदस्ती हर एक बात में फिट करने के आपको औरों के लिए छोड़ना होगा। रीडिंग का व्यूअर्स मैं कोई क्राइटेरिया नहीं बना रही, कोई भी देख सकता है, मैरिड अनमैरिड, लड़का लड़की, कोई भी बेझिझक होकर देख सकता है। सबसे पहले है library, sun, evil queen, shark, bottom is homeward. Guide कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide, मुझे गाइड कीजिए किस एनर्जी में है मेरे व्यूअर्स के पर्सन सुबह से लेकर अब तक। प्लीज डिवाइन मुझे गाइड कीजिए, बताइए। The dream, rebel, friendliness, moment to moment, we are the world. So viewers, सबसे पहले राशियां अगर डिस्कस करी जाएं तो यहाँ पे वाटर एलिमेंट यानी कि कैंसर, पाइसेस एंड स्कॉर्पियो, कर्क, मीन एंड वृश्चिक राशि, एंड अर्थ एलिमेंट यानी कि टॉरस, वर्गो एंड कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या एंड मकर राशि। ये राशियां मुझे काफ़ी इंपॉर्टेंट दिखी। नंबर्स जो यहाँ पे काफ़ी खास दिखे वो है आपके six, four, two, ten, one, twenty two, eleven, thirty five, forty two. ये मुझे काफ़ी खास दिखे। मंथ के बारे में अगर डिस्कस करा जाए तो व्यूअर्स यहाँ पे हो गए नवंबर, फरवरी, जून, अप्रैल, अक्टूबर एंड जनवरी मंथ। तो ये मुझे मंथ इंपॉर्टेंट दिख रहे हैं जो आपसे अपने पर्सन से रिलेट कर सकते हैं। मुझे अधिकतर लोगों के केस में ये चांसेस दिख रहे हैं, तकरीबन दो साल हो गए हैं आपको इस इंसान से बात ना करे हुए, ठीक है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है दो महीने हो, लेकिन मैक्सिमम मुझे तकरीबन दो साल की पॉसिबिलिटीज यहाँ पर दिख रही हैं। और दो साल बहुत होते हैं कहीं ना कहीं किसी के कंट्रोल से अपने आप को बाहर निकालने में। इस इंसान को भी कहीं ना कहीं मॉर्निंग में यही चीज़ें, यही एहसास जैसे ज़्यादा पिंच कर रहा है, टीज कर रहा है कि आपका जो जादू, आपका जो चार्म, आपका जो कंट्रोल कभी एक वक्त पे इस इंसान के ऊपर हुआ करता था, यानी कि इनकी खुशी में आप अपनी खुशी ढूंढते थे, इनके गम में आप अपना गम ढूंढते थे, पूरी तरह से जो आप इनकी उंगलियों पे नाच रहे थे, इनसे जुड़े हुए सपनों को ही देखकर आप जी रहे थे, उनको देखकर ही आप मरना चाहते थे। आप कहीं ना कहीं उस सिचुएशन से इतने वक्त में बाहर निकल चुके हो। ना आप इस तरह के कंट्रोल में अब रहना चाह रहे हो, ना इस तरह के कंट्रोल में रहकर अगर आपको कोई सपना मिलता है, दिखाई देता है, दिखाया जाता है, तो आप पर अब आप उस पर भरोसा करने वाले हो। तो ओवरऑल इन्हें सुबह से लेकर अब तक इस तरह की चीजें ज्यादा फील हो रही हैं कि जिन सपनों के नाम पर इस इंसान ने आपको नचाया, जिन सपनों की दुहाइयां देकर, जिन सपनों के लिए आपको नीडी करके इस इंसान ने आपको कंट्रोल कर लिया, आपकी खुशियों पर अपना काबू कर लिया, आपको खुशी के ख्वाब दिखाकर अपने हिसाब से इन्होंने चला लिया। अब अल्टीमेटली आप इतने वक्त में निकल चुके होंगे। आपने कहीं ना कहीं अपनी दुनिया अपने हिसाब से बना ली होगी, बसा ली होगी, या आपने सोच लिया होगा, या आपने कहीं ना कहीं अपने आप से इंडिपेंडेंसी को भी चुन लिया होगा, लेकिन इस कंट्रोल को, इस सपने को आपने अपने मन से, जहन से पूरी तरह से बाहर निकाल लिया होगा। तो इन्हें सुबह से कहीं ना कहीं अब तक ये चीज़ें ज़्यादा फील होती रही हैं अपने आप से खुद ब खुद कि अल्टीमेटली आप जो मेरे व्यूअर्स हैं वो इस सिचुएशन से बाहर निकल गए हो, इस कनेक्शन से बाहर निकल चुके हो, क्योंकि आप जान गए हो कि ये रिश्ता आपके लिए वो जहर बनता जा रहा था, वो कंट्रोल बनता जा रहा था जो आप डिजर्व नहीं करते हो। ठीक है, आप समझ गए हो कि आप क्या डिजर्व करते हो और क्या नहीं। पहले प्यार में होने की वजह से, इनमें खुशियां ढूंढने की वजह से आप समझना नहीं चाह रहे थे, और जो कंट्रोल कभी एक वक्त पे आपको नचाने के लिए, आपकी खुशियों पर या आपके गम पर काबू करने के लिए इस्तेमाल करा गया ना, वो कंट्रोल कहीं ना कहीं अब इनकी खुद के पैरों की बेड़िया बन गया है। इनकी खुद की खुशी, खुद के गम का जो हक है ना, जैसे मानो आपके इस सिचुएशन से बाहर निकलने के बाद वो आपके पलड़े में चला गया हो, कुछ इस तरह का एहसास इस इंसान को हो रहा है। यही चीजें इस इंसान को व्यूअर्स यहाँ पर ना जैसे उसी जगह पर, उसी दो राहे पर लाकर खड़ा कर रही हैं जिस दो राहे पर एक वक्त पे आप थे। निकलना चाहिए मुझे या रुकना चाहिए, इंतजार करना चाहिए, ठीक है। उसी दो राहे पर इस इंसान ने अपने आप को पाया, क्योंकि कहीं ना कहीं देखो ये भले आपको लेकर फेयर थे, अनफेयर थे, आपके साथ फेयर कर रहे थे या नहीं, आप इनको लेकर अपनी तरफ से पूरी तरह से इनोसेंट थे। आप अपनी तरफ से इस इंसान को वही दे रहे थे जो कहीं ना कहीं आपके पास था और आप खुद भी डिजर्व करते थे। लेकिन बात तो वही थी ना कि अगले के इंटेंशंस, अगले के इरादे, अगले का जो प्यार था ना, वो कब यहाँ पर टॉक्सिक और अनहेल्दी हो गया, वो ना उस इंसान को पता चला और आपको भी डेफिनेटली नहीं पता चला। मुझे यहाँ पर ये चांसेस दिख रहे हैं, पहले आपके पर्सन ऐसे नहीं थे, पहले ये रिश्ता बहुत प्योर, बहुत सच्चा था।
कहीं ना कहीं जिस इंसान से आपने प्यार करा, आपके पार्टनर अब वो इंसान है ही नहीं, वो बिल्कुल बदल गए हैं, टोटली चेंज हैं। और उसके पीछे का जो रीजन है ना, वो we are the world, दुनिया, समाज, चार लोग, चार लोगों की बातें, चार परिवार के लोग, चार रिलेटिव्स, वो मामा, बुआ, काकी, फूफा जो कहीं ना कहीं रोड़ा बनते हैं, वो लोग बने आपे वजह आपके पार्टनर को बदलने के पीछे की, आपकी खुशियों को मिटाने के पीछे की। लेकिन यहाँ पर ये पर्सन ये चीजें नहीं समझ पा रहे हैं कि इनकी वजह से हुआ, ये हुआ, वो हुआ। ये यहाँ पर बस इतना चीजें फील कर रहे हैं कि भाई आप जो डिजर्व करते थे आपको वो यहाँ नहीं मिला, इस इंसान से नहीं मिला, तो डेफिनेटली इसी रीजन की वजह से आप इस सिचुएशन से बाहर निकल गए हो। अपने आप चाहे आप अकेले हो, लेकिन आप इस सिचुएशन से निकले इसलिए बाहर हो क्योंकि आपको अपनी इंडिपेंडेंसी ज़्यादा प्यारी थी, या आपको ये रिश्ता एक वक्त पे कंट्रोल जैसा लगने लगा था, जबकि हो गया था ये रिश्ता ऐसा ही। और वही चीज़ें ये सोच रहे हैं, लेकिन अपने हिसाब से उस चीज़ को इनके माध्यम से यहाँ पर कैलकुलेट करा जा रहा है, उसको एनालाइज करा जा रहा है। गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide मुझे गाइड कीजिए, बताइए सुबह से लेकर अब तक मेरे व्यूअर्स के पर्सन की सोच व्यूअर्स को लेकर और क्या बनी है। प्लीज डिवाइन मुझे गाइड कीजिए, प्लीज स्पिरिट गाइड मुझे गाइड कीजिए। सुबह से लेकर अब तक व्यूअर्स के पर्सन की फीलिंग्स, इनकी सोच, इनके परसेप्शंस व्यूअर्स को लेकर क्या बने हैं। किंग ऑफ कप्स, बॉटम की एनर्जी है टावर। गाइड कीजिए, बताइए स्पिरिट गाइड व्यूअर्स के पर्सन की फीलिंग्स व्यूअर्स को लेकर क्या बनी है सुबह से लेकर अब तक, किस फीलिंग्स, किस इमोशंस में व्यूअर्स के पर्सन रहे हैं। King of cups, two of swords. Guide कीजिए, बताइए स्पिरिट गाइड व्यूअर्स के पर्सन की फीलिंग्स क्या बनी है सुबह से लेकर अब तक। Temperance and ten of pentacles. Guide कीजिए, बताइए डिवाइन व्यूअर्स के पर्सन की morning feelings, morning energies, morning emotions. Viewers यहाँ पे आपका जेमिनाई, लिब्रा एंड एक्वेरियस, मिथुन, तुला एंड कुंभ राशि एंड आपका ये fire element Aries, Leo and Sagittarius, मेष, सिंह एंड धनु राशि भी आ गया है। तो यहाँ पे राशियां तो ओवरऑल अब सभी हो गई हैं, राशियों की आप टेंशन नहीं लीजिएगा। ऐसा देख पा रही हूँ जैसे दो सोच में ये पर्सन अपने आप को स्टक पा रहे हैं। एक सोच जो इन्हें आपको लेकर आज भी भावुक करती है, आपकी फीलिंग से, आपके इमोशन से, इस रिश्ते से इन्हें आज भी जोड़ रही है।
और एक थॉट, एक इमोशंस जिस रीजन की वजह से इस इंसान ने आपकी खुशियों को गम में बदलने में थोड़ा भी नहीं सोचा, यानी कि वो पैसा, वो स्टेबिलिटी, वो ओहदा, वो तो दो थॉट्स में ये इंसान अपने आप को सुबह से लेकर अब तक बटा हुआ पा रहे हैं कि ये चाहते क्या हैं, किसमें इनकी खुशी है, किस सच को इन्हें एक्सेप्ट करना है और किस सच को इन्हें नकारना है, इन्हें छोड़ना है। यहाँ पर जिस सपने में कभी एक वक्त पे आप उलझ कर रह गए थे या जिस सपने को पूरा होने की उम्मीद रखने की वजह से आप इस इंसान की कठपुतली बन गए थे, उस सपने की कठपुतली ये पर्सन अपने आप को खुद को भी बनते हुए पा रहे हैं। ठीक है, वो अतीत, वो पास्ट जो इन्हें अभी भी आपको लेकर हद से ज्यादा इमोशनल कर रहा है, हद से ज्यादा भावुक कर रहा है, नीडी कर रहा है, जो एक वक्त में आपके अंदर दौड़ता था वो इनके अंदर भी चल रहा है। लेकिन इनके अंदर वो चीजें इस वे में चल रही है कि क्यों, वाई, कंफ्यूजन्स के वे में इनके दिल में ये चीजें चल रही हैं, क्योंकि इनकी मंजिल तो इन्हें यहाँ लेकर गई थी, इन्होंने तो अपनी मंजिल इसे चुना था ना, पैसे को या फिर वो चार लोगों को, चार लोगों की बातों को इन्होंने सुना था, उसे समझा था, उसमें अपनी खुशियां ढूंढी थी। तो क्यों इनकी सोच, इनके इमोशंस, इनकी फीलिंग्स इस सपने के कंट्रोल में होती जा रही है, कंट्रोल में आती जा रही है। ये सवाल इस इंसान को काफी ज्यादा सुबह से लेकर अब तक जैसे मानो बेचैन कर रहा है। इस इंसान को ये समझ में तो आ गया कि भाई हाँ, आप ये चीजें कहीं ना कहीं समझ रहे हो कि इस रिश्ते में जो आपको मिल रहा था या ये जो देना चाह रहे थे वो आप डिजर्व नहीं करते थे, लेकिन जो इन्हें मिल रहा था आपसे वो ये डिजर्व नहीं करते थे। इन्हें अपनी औकात से शायद कुछ ज्यादा ही अच्छा या बेहतर मिल रहा था जो इन्हें रास नहीं आया, जो इन्होंने तभी तो यहाँ पर इस चीज को खो दिया। इस चीज को सोच सोच कर, इस चीज को रह रहकर जितना ज्यादा ये इंसान अब कैलकुलेट कर रहे हैं या जितना ज्यादा ये इस चीज को सोच रहे हैं व्यूअर्स, उतना ज्यादा ये पर्सन अपने हाथ पूरी तरह से खाली पा रहे हैं। उतन, उतना ज्यादा अपने हाथों में ये प्यार, इमोशंस, फीलिंग्स नहीं, बल्कि उतना ज्यादा अपने हाथों में कॉम्प्रोमाइज यानी कि समझौते आते हुए ये पर्सन देख रहे हैं कि अब इन्हें जिस भी सिचुएशंस में जाना है, चाहे पैसे की तरफ जाना है, स्टेबिलिटी की तरफ जाना है, हर सिचुएशन में इन्हें समझौते करने पड़ेंगे। वही चीजें इस इंसान को एक डर में लेकर जा रही हैं, वही चीजें इस इंसान को व्यूअर्स उस चीज से डरा रही हैं। जिस तरह का डर एक वक्त पे आपके मन में भी डेवलप हुआ था कि अगर ये इंसान मेरी जिंदगी से चले गए या मैं इस सपने से दूर आ गई आ गया तो मेरा क्या होगा, उस दर्द में ये इंसान अपने आप को खुद को मौजूद होते हुए पा रहे हैं। ये पर्सन समझ रहे हैं कि इस रिश्ते में अगर आपकी हाँ सुननी है तो कहीं ना कहीं इन्हें आपकी तरफ एक सॉलिड ऑफर लेकर जाना होगा, एक लॉन्ग स्टेबिलिटी का ऑफर लेकर जाना होगा। इन्हें आपकी तरफ एक ऐसा ऑफर लेकर जाना है जिसको आप ना ना बोल सको, या जिस रिश्ते को लेकर कभी एक वक्त पे इंसान कंफ्यूज हुए थे ना, कहीं ना कहीं वही रिश्ता अब इस इंसान को अपनी तरफ खींच रहा है, अपनी तरफ पुकार रहा है। इन्हें ऐसा फील हो रहा है। इन्हें सुबह से लेकर अब तक कुछ ऐसा भी एहसास हो रहा है व्यूअर्स की डेफिनेटली आपका ना इस सपने से, इस घर से बाहर निकलना बहुत डिफिकल्ट हुआ होगा। एक वक्त पे आप इमोशनली वे में टूटे होंगे, इस सिचुएशन से निकलने के लिए आपने बहुत एफर्ट्स करे होंगे, बहुत मेहनत करी होगी, बहुत अपसेट हुए होंगे, बहुत कंफ्यूज्ड भी हुए होंगे, लेकिन स्टिल आप अब जहाँ पर हो वहां पर इन्हें इस सिचुएशन से, इस सपने से बाहर निकलते हुए, रिकवर होते हुए जितना ज्यादा फील हो रहे हो ना, उतना ज्यादा ये पर्सन अपने आप को इस दर्द में, अपने आप को इस इमोशंस में स्टक पा रहे हैं। उन चीजों को याद कर करके उतना ज्यादा अब ये पर्सन खुद अपसेट हो रहे हैं। इस इंसान को अब उस घर में रहकर, उस दुनिया में रहकर ना वो सुकून, वो शांति नहीं मिल पा रही है जो सुकून इस इंसान को आपके साथ की दोस्ती में, आपसे जुड़े हुए रिश्ते में मिल रही थी या मिल सकती थी। वो एहसास इस इंसान को सुबह से लेकर अब तक इतना ज़्यादा कंफ्यूजन में डाल रहा है या इतना ज़्यादा इन्हें दर्द और तकलीफ दे रहा है, जिस दर्द और तकलीफ को शब्दों में ये पर्सन एक्सप्रेस नहीं कर सकते हैं, बयान नहीं कर सकते हैं, तो वो इनकी मुझे एनर्जी यहाँ पर दिख रही है व्यूअर्स। ठीक है, देखते हुए इस एनर्जी, इस स्टेट ऑफ माइंड के साथ ये पर्सन आपसे क्या कहने की इच्छा रख रहे हैं, इनके मैसेजेस देख लेते हैं। डेफिनेटली यहाँ पे दुनिया, चार लोग, उन सबकी वजह से इस इंसान ने ना इस रिश्ते में समझौता नहीं करा जो इन्हें करना चाहिए था या जो इन्हें कर लेना चाहिए था उस वक्त पे, तो इनके हाथ अब कंफ्यूजन ना आते। गाइड कीजिए, बताइए डिवाइन व्यूअर्स के पर्सन अब इस एनर्जी, इस स्टेट ऑफ माइंड में कहना क्या चाह रहे हैं व्यूअर्स से, गाइड कीजिए divine. I want to free from worries. तो एक डर में तो ये पर्सन है कि जिस तरफ भी जाने की सोच रहे हैं उस तरफ एक डर इनके मन में, कंफ्यूजन्स क्योंकि इनके मन में है, इसीलिए कहना चाह रहे हैं कि ये डर से मुक्त होना चाहते हैं। यस I know यार, it's too late but I am sorry for that. आपसे कहना चाह रहे हैं, जान रहे हैं, समझ रहे हैं, इस चीज़ को कैलकुलेट करने में, इस चीज़ को महसूस करने में इन्होंने बहुत वक्त लगा दिया, लेकिन उन सभी चीज़ों के लिए सॉरी फील कर रहे हैं।
I feel I am worthy, इन्हें ऐसा लग रहा है कि शायद अब आपके लिए ये बिल्कुल यूजलेस, बिल्कुल वर्थलेस हो गए हैं, आपसे ये कहना चाह रहे हैं। यानी कि जो इम्पोर्टेंस कभी आपकी नज़रों में, जो वैल्यू कभी आपके नज़रों में इनके लिए हुआ करती थी, वो वैल्यू अब आपकी नज़रों में ख़त्म हो गई है। Sometimes I feel now you don't love me, अब कभी कभी ऐसा लगता है इन्हें जैसे अब आप इन्हें प्यार ही नहीं करते हो, ठीक है। I wish I could take my words back. अब आपसे कहना चाह रहे हैं कि जिस भी तरह से इन्होंने आपको तकलीफ दी, दर्द दी, जो भी आपसे अच्छा बुरा कहा, काश वो वर्ड्स ये वापस ले लेते या ले सकते, जिससे आपका वो दर्द, ये तकलीफ ये कम कर देते या वो तकलीफ से खुद को अब इन्हें गुजरना ना पड़ता। तो ये भी आपसे पर्सन कहना चाह रहे हैं। चलिए देखते हैं यूनिवर्स से डिवाइन अब आपसे कहना क्या चाह रही है। गाइड कीजिए, बताइए मेरे व्यूअर्स को क्या करना चाहिए अब डिवाइन इस सिचुएशन में। बहुत सारे कार्ड्स हैं, व्यूअर्स के लिए गाइडेंस के कार्ड्स दीजिए और बताइए डिवाइन व्यूअर्स के लिए क्या ब्लेसिंग्स, क्या गाइडेंस है, गाइड कीजिए divine. First one is far away places, joy and delight and wondrous universe. आपसे बोला जा रहा है व्यूअर्स, अपने आप को ना मेंटली और इमोशनली तैयार करो नई नई अपॉर्चुनिटीज को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए, बजाय उस टॉक्सिसिटी में, उस गंदगी में बार बार झांकने के, पत्थर मारने से कुछ हासिल नहीं होगा, बल्कि उसकी जगह आपको ना यहाँ पर अपने आप को तैयार करना होगा नई अपॉर्चुनिटीज को अट्रैक्ट करने के लिए। देखो ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, बस उसे जीना आना चाहिए, उसे समझना आना चाहिए। जब आप इसे समझोगे, जब आप इसके लिए चलोगे ना, तो डेफिनेटली आपके लिए नई-नई अपॉर्चुनिटीज़ खुलेंगी और नई-नई खुशियाँ आप अपनी तरफ अट्रैक्ट कर पाओगे। तो आपसे अल्टीमेटली व्यूअर्स यहाँ पर यही बोला जा रहा है कि आपको बस इतना करना है कि अपने आप को एक ही जगह पर बांधे नहीं रखना है, अपने आप को रिस्ट्रिक्ट नहीं करे रखना है। बजाय रिस्ट्रिक्ट करने के अपने पंखों को फैलाना है, अपने आप को आज़ाद करना है, अपने आप को कहीं न कहीं प्यार करना है। वो प्यार जो कहीं न कहीं आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि ये इंसान मुझे दे, वो प्यार आपको खुद से अपने आप से करना है, ये आपसे बोला जा रहा है। जब तक आप किसी के लिए भी नीडी रहते हो ना, उस इंसान के भाव अपने आप बढ़ जाते हैं, लेकिन जिस दिन आप उस इंसान को भाव देना बंद कर देते हो ना, कौड़ी के भाव भी बिकने लायक वो इंसान नहीं बचता है। तो वही आपसे बोला जा रहा है, ये जो भी भाव है ना बड़े हैं, वो आप ही के कारण बड़े हैं। अगर आप इन्हें अपनी खुशियों का, गम का राइट ना दिए होते तो आज कहीं ना कहीं इनके भाव कौड़ी के भी ना होते।
ये आपसे बोला जा रहा है। देखिएगा, वक्त सबका आता है, ये चीजें मैं आपको कई बार बता चुकी हूँ व्यूअर्स, तो आपको बस वही वक्त अपनी जिंदगी में खुद से लाना है। कुछ लोगों के लिए वो वक्त उनकी किस्मत की वजह से आता है और कुछ लोगों को अपनी डेस्टिनी में उस वक्त को हासिल करना पड़ता है, और आप वही हो। आपकी गिनती उनमें है जो लक के बेस पर नहीं, अपने बल के बेस पर अपनी डेस्टिनी को अपनी मुट्ठी में लेकर आओगे। तो ये आपसे आज के इस रीडिंग में एज अ गाइडेंस बोला जा रहा है व्यूअर्स, ठीक है। और रही बात इस इंसान की, जिस दिन वक्त आपकी मुट्ठी में आप हासिल कर पाओगे ना, उस दिन ऐसे इंसान आपके आगे पीछे भागेंगे। ये आपसे इस रीडिंग में मैं कहना चाह रही हूँ, ठीक है। तो ये थी रीडिंग। I hope मैं आपको इस रीडिंग के माध्यम से व्यूअर्स थोड़ी बहुत जानकारी दे पाई, आप कनेक्ट कर पाए अपने आप को, थोड़ी भी जानकारी मिली, थोड़ा भी कनेक्ट कर पाए, लेकिन स्टिल लाइक नहीं कर पाए तो जल्दी से अब लाइक कर दीजिएगा, देर अभी भी नहीं हुई है, क्लेम जरूर से करिएगा। ग्रेटिट्यूड उस यूनिवर्स को जरूर से दीजिएगा जिसने इतनी प्यारी, इतनी खूबसूरत गाइडेंस आज आपके लिए इस रीडिंग में दी है व्यूअर्स, ठीक है। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके, लाइक करके, बेल आइकन को प्रेस जरूर से कीजिएगा, ताकि जब भी नई रीडिंग लेकर आई जाए व्यूअर्स तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास जरूर से पहुंचे। आज के लिए बस इतना ही, मिलती हूँ मैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में। Okay, bye bye.